एक सो चप्पा नेकर में फैला ये है दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिल जहां पूजे जाते हैं विश्णू के अफ़तार भगवान रंगनाथ तमिल नाडु के श्री रंगम डिस्ट्रिक्ट में बना है श्री रंगनाथ स्वामी टेंपुल आपको शायद विश्वास न हो पर ये मंदिर बाटकन सिटी से भी बड़ा है जहां लगभग 110 एकड में बसा ये देश एर्या के मामले में रंगनाथ स्वामी मंदिर से छोटा है और अगर आप भी मेरी तरह फिटनेस फ्रीक हैं तो इस मंदिर के 10 किलोमीटर लंबे कॉरिडोर्स में लगभग 13,000 स्टेप्स तो चली ही लिए थे थे, हैना? चली आप इस विशाल मंदिर के परिसर के ओर नजर घुमाते हैं श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर में साथ कंसेंट्रिक इंक्लोशर्स हैं आखरी वाला तो 3 किलोमीटर लंबा है अंदर के 5 इंक्लोशर्स में मंदिर है और बाहर वाले दो में समझो एक छोटा सा शेहर वसा हुआ है भाई वाह ये मंदिर तो बिल्कुल एक टाउन्शिप जैसा है अब देखिए मंदिर का एक और खूबसूरत अकर्शन रविडियन स्टाइल में बने इसकी गोपुरम गोपुरम दक्षन भारत में प्रवेश का द्वार है रहता है और कुल मिलाकर यहाँ पर 21 गोपुरम की स्थापना करी और ये है गोपुरम का राजा राजा गोपुरा 236 फीट उंचा ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा टेंपल टावा है पता है ये इंडिया गेट से लगभख 100 फीट उचा है अचा अब एक और मज़िदार बात सुनीए तो 1920 से लेखे अभी मतलब के 1987 तक नई बिल्डिंग्स वहाँ पर बनती गई है इस मंदिर में जिस तरीके से नई बिल्डिंग्स की स्थापना हो रही है आज तक कहीं नहीं देखा गए वैसे इस मंदिर में एक और बहुत ही खास बात है इसके अलग-अलग हिस्सी विभिन्न सामराज्यों के दौर में बनाए गए है मंदिर की जो इमारत हम आज देख रहे हैं उसमें चोला, पांडया, होईसाला और विजय नगर सामराज्यों द्वारा के गए गए अनेक बदलावों की जलत मिलती है इस मंदिर की खुबसूर्थी ये है कि आपको हर काल की कोई एक अलग बिल्डिंग आपको देखने को मिलेगी इसकी बाउंडरी के आप लेकिन मंदिर की खुबिया यहां खत्म नहीं होती यहां सैक्रो मूर्थिया नाचरल दाय से बनी पेंटिंग्स और एंचिन्ट इंस्क्रिप्शन्स हैं जो बीदे वक्त में वापस ले जाते हैं इस पर दो मतलब के एक पीएच्टी क्या अनेक पीएच्टी लिखी जा सकती हैं क्योंकि हर काल कि आपको शिलालेख महाँ पर में वाकई श्री रंग नाथिस्वामी मंदिर का एक एक पत्थर भारत के इhtihास और कला का प्रतीक है मुझे नहीं लगता ऐसा मंदिर कहीं और मिलेगा इधापन्स ओनली इंडिया